Methods of asexual reproduction, the budding. First the contents, definition of budding, then the colony and the gemmules. So first the bud. So students, bud वैसे भी हम कहते हैं आउट ग्रोथ को। अगर किसी चीज़ के ऊपर कोई आउट ग्रोथ अपीयर हो जाए तो उसका हम क्या नाम देते हैं, बड कहते हैं। तो सिमिलरली रिप्रोडक्शन के रेफरेंस से भी बडिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक एनिमल के ऊपर कोई आउट ग्रोथ अपीयर होती है और फिर ये आउट ग्रोथ बढ़ते बढ़ते कंप्लीट एनिमल के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाती है। So that's the budding. ये आमतौर पर लोअर इनवर्टिब्रेट्स के अंदर ज़्यादा कॉमन है। तो बडिंग की बडिंग की अगर हम डेफिनेशन करेंगे तो यही होगा कि it is a budding is actually an outgrowth on the organisms which slowly grows in size and complete and it is converted into new animal. तो ये आस्ते आस्ते एक नए एनिमल में कन्वर्ट हो जाती है। बडिंग के एनिमल्स के अंदर जो एग्जांपल्स हैं इसमें हमारे पास हाइड्रा, ओबिलिया और इसके अलावा sponges, they are the common examples कि हाइड्रा के अंदर बडिंग अपीयर होती है, ओबिलिया में है और इसके बाद स्पॉन्जेस के अंदर जब वो बडिंग्स अपीयर होती हैं। So what is the shape of buds? पहले अगर बर्ड्स की बात करें, बर्ड अपीयर होने के लिए आमतौर पर एनिमल के बॉडी के किसी ख़ास हिस्से में सेल्स जो है वो रैपिडली डिवाइड करते हैं। एनिमल के सेल्स के डिवाइड करने से क्या होगा कि एक आउट ग्रोथ बनना शुरू हो जाएगी। ये आउट ग्रोथ बाद में आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते एक कंप्लीट स्मॉल ऑर्गेनिज्म की शेप अख्तियार कर लेती है। तो इस तरह से बर्ड शुरू में बर्ड है, बाद में साइज़ में इंक्रीज़ होकर एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म जो है वो बना देती है। अच्छा, लेटर ऑन ये बर्ड जो है वो हो सकता है कि अटैच रहे और हो सकता है कि यहाँ से डिटैच हो जाए। जैसे हाइड्रा के अंदर आमतौर पर ये होता है कि जब ये बर्ड फुली ग्रो कर जाती है, यानी ये पूरा एनिमल नया हाइड्रा बना देती है, तो उसके बाद ये अपने पेरेंट से सेपरेट हो जाती है और एक नया हाइड्रिया हाइड्रा जो है वो बन जाता है। यहाँ आप डायग्राम में देख रहे हैं एक हाइड्रा के ऊपर दो बर्ड्स अपीयर हैं और ये दोनों आगे क्या करेंगे, जाकर दो नए डॉटर्स जो है वो एनिमल्स जो है वो बना देंगे, दो नए डॉटर हाइड्रा बना देंगे। Then what is colony? Sometimes जो बर्ड्स हैं वो अपने पेरेंट्स से सेपरेट नहीं होती हैं, तो इससे रिजल्ट ये होता है कि एक पेरेंट है, एक पेरेंट जो एनिमल है जैसे ओबिलिया है या कोई भी एनिमल है, उसकी एक आउट ग्रोथ हुई, ये आउट ग्रोथ आगे बढ़कर पूरा एक एनिमल बन गया, लेकिन ये अपने पेरेंट के साथ ही अटैच रहेगा। उसके बाद इसके आगे फर्दर तो होता ही है कि एक एनिमल से एक बर्ड निकली, फिर उससे डॉटर बर्ड्स, फिर उससे डॉटर बर्ड्स, तो ये कंप्लीट एक जो होता है वो बहुत सारी बर्ड्स जो होती हैं वो एक दूसरे के साथ ही अटैच रहती हैं और पूरी पूरी कॉलोनी बन जाती है। कॉलोनी वैसे भी कहते हैं कि ऐसे एनिमल जो किसी एक ही स्पीशीज से बिलोंग करते हैं और इकट्ठे मिलकर रहते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, it is a colony. तो इस तरह से जो budding के रेफरेंस से ओबीलिया जो है इट इज़ वेरी फेमस कि ओबीलिया जो है इसमें कि ओबीलिया की जो बर्ड्स होती हैं वो सेपरेट नहीं होते, हाइड्रा की बर्ड सेपरेट हो जाती हैं और वो नए हाइड्रा बना देती हैं। ओबीलिया में एक एनिमल जो ओबीलिया है उसके से बर्ड निकलेगी, एक नया ओबीलिया बनेगा, लेकिन वो पहले से अटैच रहेगा। तो इस तरह से बहुत सारे ओबीलिया की जो कॉलोनी है उसमें थाउजेंड्स ऑफ या थाउजेंड से भी ज़्यादा जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफरेंट जो उसके डाटर सेल्स हैं, डाटर ओबीलिया जो है वो एक दूसरे से कनेक्टेड ही रहेंगे। यहाँ हमारे पास ये डायग्राम में आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक पेरेंट है, इसके साथ ये एक बर्ड निकली, एक ओबीलिया बन गया, फिर ये दूसरा है ओबीलिया है, तो ये दोनों इसके साथ ही अटैच हैं। अब अगर आगे इनके फर्दर जो है बर्ड्स निकलेंगी तो वो भी इनके साथ ही अटैच रहेंगी। तो रिज़ल्ट क्या होगा कि एक बर्ड फिर उसकी बर्ड्स फिर उसकी बर्ड्स फर्दर, तो एक बहुत बड़ा एनिमल्स का एक ग्रुप बन जाएगा जिसको हम ओवरऑल क्या कहेंगे, it is the colony of Obelia. Obelia के अलावा ये कॉलोनीज आमतौर पर वो एनिमल्स बनाते हैं जो सेसाइल होते हैं, जो किसी न किसी चीज़ के साथ अटैच रहते हैं। सेसाइल कहते हैं जो मूव नहीं करते हैं। गैम्यूल्स, गैम्यूल्स ख़ास तरह की बर्ड्स हैं जो आमतौर पर बॉडी के बाहर अपीयर होने के बजाय विद इन जो है बॉडी बनती हैं। ये स्पॉन्जेस के अंदर ज़्यादा है। स्पॉन्जेस के अंदर आपको पता है स्पॉन्जोसील होती है, स्पॉन्ज की कैविटी है। तो स्पॉन्ज की कैविटी की जो लाइनिंग वाले सेल्स होते हैं वो एक इन ग्रोथ बनाते हैं, एक छोटा सा गैम्यूल बना देते हैं। गैम्यूल जो है वो बर्ड से इस तरह से डिफरेंस है कि जो गैम्यूल होता है इसके ऊपर एक आमतौर पर कवरिंग मौजूद होती है, कैप्सूल मौजूद होता है। तो gemmule is actually the bud which is not outward, it is inward. ये एनिमल के अंदर बनती है, अंदर जो कैविटी के अंदर बनेगी और ये प्रोटेक्टिव होती है, ये कवर्ड होती है। अच्छा, गैम्यूल जो है इससे नया एनिमल तभी बनेगा जब पेरेंट की डेथ होगी। जब एक स्पॉन्ज, ये ज़्यादातर गैम्यूल्स बनते हैं स्पॉन्जेस के अंदर, तो जब एक स्पॉन्ज जो है वो एक ख़ास लाइफ के बाद जब उसकी डेथ होगी तो उसके अंदर जितने भी गैम्यूल्स हैं वो नए स्पॉन्जेस बना देते हैं।